भारत में वैसे तो बहुत सारे उद्योगपति हैं, लेकिन इन सभी उद्योगपतियों में gautam adani ने जो तरक्की की है उन्होंने सबको पीछे छोड़ दिया है। खासकर साल दो हज़ार बाईस gautam adani के लिए काफी शानदार रहा। इसी साल में Adani दुनिया के दूसरे सबसे अमीर शख्स बने। उनके ऊपर सिर्फ एलन मस्क ही थे, बाकी दुनिया के सभी बड़े से बड़े उद्योगपतियों को Adani ने पछाड़ दिया था। हालांकि वे अमीरी के मामले में दूसरे स्थान पर ज्यादा दिनों तक नहीं रहे, बाद में वे तीसरे स्थान पर खिसक गए। फिलहाल वे दुनिया के तीसरे सबसे अमीर शख्स हैं। इनकी संपत्ति एक सौ दस अरब डॉलर है। वहीं आपको बता दें कि इस साल adani group के शेयरों में गिरावट के बाद भी उनकी संपत्ति तैंतीस दशमलव आठ शून्य अरब डॉलर बढ़ी है। यह भिकमंगे Pakistan stock exchange market cap से भी ज्यादा है। एक रिपोर्ट के अनुसार कल तक पाकिस्तान के शेयर बाजार का मार्केट कैप अट्ठाईस दशमलव चार एक बिलियन डॉलर था। वहीं Adani ने इस साल तैंतीस दशमलव आठ बिलियन डॉलर अकेले कमा लिए हैं। मतलब आप समझ सकते हैं कि पैसे के मामले में सिर्फ Adani के सामने ही पूरे पाकिस्तान की औकात क्या है। वो पाकिस्तान जो भारत को समय समय पर बंदर घुड़की देता है और कश्मीर को छीन लेने की बात करता है। मतलब पाकिस्तान इस तरह की बात करके खुद का मजाक ही बनवाता है या फिर अपनी जनता को बेवकूफ बनाने का काम करता है। यही नहीं, Adani ने इस साल जितना पैसा कमाया है वो पचासी छोटे देशों की दो हज़ार इक्कीस की G D P से भी ज्यादा है। वहीं Adani को यहां तक पहुंचाने में adani group के शेयरों का कमाल है और खासकर छह शेयरों ने इस कैलेंडर में अब तक मार्केट कैप में कुल छह दशमलव सात आठ करोड़ रुपए जोड़े हैं। इस साल फरवरी में adani wilmar का स्टॉक लिस्ट हुआ था। लिस्टिंग के पहले ही दिन इसकी वैल्यू चौंतीस हजार चार सौ सड़सठ दशमलव चार आठ करोड़ रुपए से बढ़कर अड़सठ हजार एक सौ सतासी दशमलव छह चार करोड़ रुपए गई। इसी तरह Adani पावर के शेयर इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को निन्यानवे दशमलव सात पाँच रुपए से सोमवार को एक सौ छिहत्तर प्रतिशत उछलकर दो सौ पचहत्तर दशमलव तीन पाँच रुपए पर पहुंच गए हैं। ऐसे ही Adani के ज्यादातर शेयरों में दो गुना तीन गुना उछाल देखा गया है। तो आप समझ सकते हैं कि सिर्फ Adani के सामने ही कंगाल पाकिस्तान की क्या औकात है। Adani की इस उपलब्धि पर आप क्या कहेंगे, कमेंट करके जरूर बताएं।